नमस्ते, नमस्कार प्यारे बच्चों, गुड इवनिंग, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं सभी प्यारे बच्चे? आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं सभी बच्चे एकदम बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे। तो good morning, good evening all of you बच्चों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आ जाएंगे जल्दी से। राधे राधे, राम राम, जय श्री राम। बहुत बढ़िया मैडम, बढ़िया है। आप लोग बताओ, आप लोग कैसे हो बेटा? देखो प्रेम हमारे साथ आ चुके हैं, विशपाल आ चुके हैं, कदम आ चुके हैं, कमलेश आ चुके हैं, अभय आ चुके हैं हमारे साथ, साहिल आ चुके हैं, फौजी प्रेमी आ चुके हैं, ऋषि आ चुके हैं, ए के फोर्टी सेवन आ चुके हैं, लव करके एक आईडी है वो भी आ चुके हैं, ब्रजेश आ चुके हैं, धर्मेंद्र आ चुके हैं, प्रशांत भी आ चुके हैं, प्रियंका हैं, अग्निवीर करके एक आईडी है वो भी आ चुके हैं। तो सभी प्यारे बच्चों का दिल से स्वागत है, दिल से आशीर्वाद है आप सभी बच्चों के ऊपर और बहुत सारा प्यार आप लोगों के लिए। तो जल्दी से आ जाएंगे और जो भी आ चुके हैं एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। क्लास को जितने भी बच्चे हमारे साथ आ चुके हैं एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए बेटा, जिससे दूसरे बच्चों तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और क्लास शुरू हो गई है उन लोगों को भी पता चल जाए। हाँ जी, अग्निवीर एस्पिरेंट, बिल्कुल बढ़िया। राधे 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 राधे, जय हिंद, राम राम जी, राम राम। बहुत बढ़िया बच्चे, जल्दी आ जाएंगे सभी प्यारे प्यारे बच्चे। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सेशन के लिए आज का जो आपका पहला क्वेश्चन होने वाला है बेटा, आइए चलिए पढ़िए, आंसर करिए। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर करना है। चलिए आप लोगों के लिए मैं पढ़ देती हूँ क्वेश्चन, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन की रक्त जमने में किस तत्व की भूमिका होती है? Which element plays the main role in blood clotting? कौन सा एलिमेंट है जो ब्लड क्लोटिंग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? रुधिर को जमाने में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? जल्दी से आंसर करके बताओ। मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, आयरन है जिसको एफी लोहा बोलते हैं, और कॉपर है। जल्दी बताओ बेटा कौन होगा, क्या होगा सही आंसर, जल्दी से आंसर करो। बी आंसर मिल रहा है मुझे यहाँ पे ज्यादातर बच्चों का, कई बच्चे डी भी बोल रहे हैं, कई बच्चे सी भी बोल रहे हैं। तो बिल्कुल जो बी वाले हैं एकदम बेस्ट हैं, बेस्टम बेस्ट, ठीक है। तो बी वाले बच्चे जो कैल्शियम आंसर कर रहे हैं बिल्कुल राइट हो आप लोग। मैंने आपको बताया था कि ब्लड की क्लोटिंग करने के लिए चार ऐसे चीज़ें हमारी बॉडी में जो ज़रूरी चाहिए होती हैं। आपको पूछ ले कौन कौन सी चीज़ें, तो बेटा विटामिन बताई थी मैंने आपको, कौन सी विटामिन? विटामिन के। मैंने आपको बताई थी प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स कौन सी प्लेटलेट्स, क्या होती हैं प्लेटलेट्स? ये होती हैं रुधिर कोशिका। तो रुधिर कोशिका होती है हम लोगों की प्लेटलेट्स, ये भी हेल्प करती हैं ब्लड की क्लोटिंग करने में। फिर मैंने आप लोगों को बताया था एक प्रोटीन जिसका नाम होता है फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन।
ये क्या है बेटा? एक प्रोटीन है फाइब्रिनोजन, ठीक है, ये एक प्रोटीन होती है, ये भी बड़ी जरूरी होती है। और कैल्शियम जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ ही है कैल्शियम, ठीक है, तो कैल्शियम भी बड़ा ही जरूरी होता है ब्लड क्लोटिंग के लिए। ये चार फैक्टर हैं जो एक साथ मिलकर आपकी बॉडी से जो चोट लगती है, उससे जो ब्लड निकलता है, उससे जो रक्त निकलता है, खून निकलता है, उसका थक्का जमाने में मदद करते हैं, ब्लड की क्लोटिंग करने में मदद करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा। अच्छा, मुझे ना मैग्नीशियम के बारे में भी एक फैक्ट आपको बताना है कि मैग्नीशियम जो होती है बेटा, ये क्लोरोफिल के मध्य में पाई जाती है। क्लोरोफिल, क्लोरोफिल आप लोग जानते हो पौधों के अंदर पाया जाने वाला एक पिगमेंट है जिसको बोलते हैं पर्णहरित। तो ये पर्णहरित के मध्य में होती है जो धातु होती है। एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है आप लोगों के लिए कि क्लोरोफिल के सेंटर में, ठीक है, या पर्णहरित के मध्य में कौन सी धातु होती है, तो वो होती है मैग्नीशियम। और ये आयरन आप लोगों के कहाँ होता है? ये आयरन होता है हीमोग्लोबिन में, ये हीमोग्लोबिन में होता है, ये आपके शरीर में जो ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन है उसमें होता है। हेमोग्लोबिन के अंदर क्या होता है बेटा? आयरन होता है। तो ये सारी चीजें याद रखना। और कॉपर एक अलग एलिमेंट है जिसके वायर बनाए जाते हैं, तार बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बी, ठीक है। आ जाओ अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा, नंबर सेकंड, इनमें से रक्त दाब का मापन यंत्र कौन सा है? आपके शरीर में जो ब्लड है उसका जो प्रेशर है, रुधिर का जो दाब है, उसको मापने वाला यंत्र पूछ रहा है आपसे। Which of these is the blood pressure measuring device? Blood pressure measuring device क्या है? रुधिर दाब मापने वाला यंत्र कौन सा होता है? पैरोमीटर, एनिमोमीटर, स्फेग्नोमोनोमीटर या एमीटर? आंसर करो क्या होगा सही। रक्त दाब नापने वाला ब्लड प्रेशर, जाते हो ना डॉक्टर के पास कि भैया मेरा बीपी माप दियो, तो डॉक्टर आता है और एक पट्टा सा बांधता है आपको ऐसे, और बटन दबाता है मशीन का, और वो मशीन ऐसे फूलना शुरू हो जाती है, ये पट्टा सा जो है वो फूलना शुरू हो जाता है, तो उसी को बोलते हैं। बिल्कुल सही, सी फोर करेक्ट आंसर कर रहे हैं सभी बच्चे, स्फेग्मोमोनोमीटर। स्फेग्मोमोनोमीटर होता है रुधिर दाब मापने वाला यंत्र। और आपके शरीर का जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है वो कितना होता है? 120 से 80 एम एम ऑफ एच जी, ठीक है, एस 120 से 80 M M of H G, millimetre of mercury, ये यूनिट होती है मापने की रुधिर दाब को। तो 120 से 80 एम एम ऑफ एच जी होता है आप लोगों का रुधिर दाब, ठीक है, ये वैल्यू भी पूछी जा सकती है।
अच्छा, स्फेरोमीटर स्फेरिकल चीज को नापने में यूज होता है, कोई स्फेरिकल चीज होती है उसका एरिया, उसकी रेडियस नापने में यूज होता है, ये फिजिक्स में पढ़ते हो। एनीमोमीटर कहाँ यूज होता है बेटा? एनीमोमीटर आप लोगों की हवा की स्पीड मापने में यूज करते हैं इसको, और एमीटर करंट, विद्युत का जो करंट होता है उसको मापने में यूज होता है। ये तीनों आप फिजिक्स में पढ़ोगे। बाकी स्फिग्मोमैनोमीटर बायोलॉजी में होता है, क्या मापता है? रुधिर दाब मापता है। आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नंबर तीन क्वेश्चन क्या कहता है, देखो पढ़ना ध्यान से और आंसर करना। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे का ओ है, भैया एक का रुधिर वर्ग ए बी दिया हुआ है और दूसरे का ओ दिया हुआ है, तो उनके बच्चों का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? पॉसिबिलिटी पूछ रहा है, बताओ। If the blood group of one of the parent is A B and that of the other is O, then the possible blood group of their children will be. भैया ब्लड ग्रुप दे दिया है पापा का और मम्मी का, पूछ रहा है बता दो कि कौन सा ब्लड ग्रुप होने की संभावना है। चलो इसको मैं बताती हूँ आप लोगों को, ठीक है, इसको मैं बताती हूँ। देखो कैसे करते हो ऐसे क्वेश्चन, जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो कैसे करोगे। एक तरफ लिख लेना मदर और एक तरफ लिख लेना भाई फादर। दो है, मदर का भी दिया हुआ है, फादर का भी दिया हुआ है। अब ये नहीं बताया कि मदर का क्या है फादर का क्या है, बस ये दे दिया है कि अगर एक का ए बी है दूसरे का ओ है तो क्या होगा। तो हम मान लेते हैं कि मम्मी जी जो है उनका ब्लड ग्रुप ए बी है और पापा जी जो है उनका ब्लड ग्रुप ओ है, ठीक है। तो इनके बच्चों में ब्लड ग्रुप कौन सा जाएगा ये आपको पूछ रहा है। तो ब्लड ग्रुप जब भी आप लोग डिसाइड करोगे या जब भी ब्लड ग्रुप मम्मी पापा से बच्चों में जाएगा, जब भी रुधिर समूह मम्मी पापा से बच्चों में जाएगा, उसके लिए आप लोगों को करना क्या है, एलील्स होते हैं आपके शरीर में। क्या होते हैं बेटा? एलील्स। ध्यान से सुनना मैं क्या बता रही हूँ, इसको समझ लो क्वेश्चन को। एलील्स होते हैं आपके शरीर में, एलील्स। ये एलील्स क्या काम करते हैं? यही ब्लड ग्रुप डिसाइड करते हैं, यही रुधिर समूह का चुनाव करते हैं। तो आप क्या करोगे, जो ब्लड ग्रुप दिया हुआ है उसके नीचे एलील्स लिख लेना, वही वाले। तो ए भी ब्लड ग्रुप है तो एक लिखना आई ए, एक तरफ लिखना आई बी, ऐसे लिख लेना इसको। इधर लिखना है आप लोगों को जीरो दिया हुआ है तो आई जीरो और दूसरा भी लिखना आई जीरो, ठीक है। यानी ये आई है ना, आई का मतलब होता है एलिल, ये एलिल जोड़ों में काम करते हैं। तो ये एक ब्लड ग्रुप है बेटा, इसके लिए दो एलिल काम करेंगे, एक ए वाला एक बी वाला, तो ऐसे लिख दिया। ये एक ब्लड ग्रुप है ओ ब्लड ग्रुप, इसके लिए भी दो एलिल काम करेंगे और दोनों कौन से होंगे, यही वाले होंगे जो ब्लड ग्रुप है, ठीक है। अब इनको मैच कराते हैं, देखो ये वाला इसके साथ मैच करेगा, यहाँ ए लिखा हुआ है ए लिख दो, यहाँ ओ लिखा हुआ है ओ लिख दो। तो जब भी ए और ओ का कॉम्बिनेशन बनेगा ना, तो ऐसा समझना कि ए ज्यादा पावरफुल होता है बेटा। जब भी ए और ओ का कॉम्बिनेशन बनता है ए ज्यादा पावरफुल होता है। तो जब इन दोनों की लड़ाई होगी ए और ओ की, तो कौन जीत जाएगा, ए, यानी ब्लड ग्रुप क्या होगा बच्चे में, ए। आ जाओ आगे, फिर से इसकी और इसके साथ बच्चे हम लोग रिएक्शन कराएंगे, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ओ, फिर से ए और ओ का कॉम्बिनेशन यानी ए जीत जाएगा, तो ब्लड ग्रुप क्या होगा भाई, ए होगा, ठीक है। अब आ जाओ दूसरे की बारी, अब बी का क्रॉस कराते हैं, ये बी इसके साथ क्रॉस करेगा तो यहाँ बी है, यहाँ ओ है, तो फिर से बी जीतेगा, यानी ओ सबसे कमजोर ब्लड ग्रुप होता है बेटा, जहां भी ओ आएगा ना दूसरे ब्लड ग्रुप के साथ वो हारेगा ही हारेगा। बी के साथ ओ आया है तो बी जीतेगा, ए के साथ ओ आया है तो ए जीतेगा। फिर से दोबारा से कराते हैं तो बेटा क्या होगा, बी आएगा और ओ, और जीतेगा कौन, बी। यानी कि जब मम्मी पापा का ब्लड ग्रुप ए बी या ओ होगा ना, तो उनके बच्चों में केवल दो ब्लड ग्रुप मिलेंगे आपको, या तो उनके बच्चों में ए ही ब्लड ग्रुप होगा या उनके बच्चों में बी ब्लड ग्रुप होगा। तो केवल दो ब्लड ग्रुप पाए जाने की संभावना है ऐसे कपल के बच्चों में जिनका ब्लड ग्रुप ए बी या ओ होगा, ठीक है। तो देखो आंसर क्या दिया हुआ है आपको, ऑप्शन क्या दिया हुआ है, कौन सा ऑप्शन सही होगा बता दो। जो अभी अभी हमने क्वेश्चन सोल्व करा था उसमें रिजल्ट क्या आया था, ए और बी ही आया था। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है बेटा। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही। तो मम्मी पापा के अगर ब्लड ग्रुप दिया हुआ हो तो उनके बच्चों में जो ब्लड ग्रुप होगा वो होगा ए और बी, ठीक है। तब ये ठीक है बेटा, तब ये ठीक है, ठीक है, तब ये ठीक है। समझ में आ गई बात। तो ये ब्लड ग्रुप जेनेटिक्स से था क्वेश्चन, इसको मैं बाद में आपको कराऊंगी, अभी के लिए आपको समझ में आ गई ना चीजें, थोड़ा सा ध्यान रखना, फिर से एक बार क्लास देख के प्रैक्टिस कर लेना। आ जाओ अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को क्या कहता है भैया, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? What is aboundant in the liver of fish oil या ऑयल ऑफ फिशेज। बेटा मछलियों का तेल किस विटामिन का भरपूर सोर्स होता है, ये आपको पूछ रहा है, बताओ जल्दी। Vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E. मछली के तेल में कौन सी विटामिन भरपूर मात्रा में होती है? Vitamin D, vitamin D. कई बच्चे ए आंसर भी कर रहे हैं, कई बच्चे ई आंसर भी कर रहे हैं। आज की क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है ये आप लोगों का। मैंने बताया था फिश ऑयल जो होते हैं, मछली का तेल, उनमें विटामिन डी की भरपूर मात्रा होती है बेटा। विटामिन डी भरपूर मात्रा में पाया जाता है मछली के तेल में, तो याद रखना विटामिन डी भरपूर मात्रा में होता है मछली के तेल में। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरोल। कैल्सीफेरोल बेटा आपको आज ही क्लास में लिखवाया था, कैल्सीफेरोल। तो याद रखा करो ये छोटी छोटी सी जो चीजें होती हैं, ठीक है। अच्छा, मैंने आज आपको विटामिन ई का भी केमिकल नेम लिखवाया था, क्या था बेटा? टोकोफेरोल। टोकोफेरोल, तो टोकोफेरोल होती है विटामिन ई, टोकोफेरोल, ठीक है।
कैल्सीफेरोल विटामिन डी और टोकोफेरोल होती है विटामिन ई। विटामिन सी का कई बार कल नाम बताया था, एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक अम्ल बेटा, ठीक है, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है विटामिन सी का नाम, एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक एसिड जिसको बोलते हो। और ए का भी आज मैंने आपको केमिकल नेम बताया था, रेटिनोल। क्या बताया था बेटा? रेटिनोल। तो ये ना केमिकल नाम आप ना उंगलियों पे याद कर लो, एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलने वाला है यहाँ से, एक क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में डेफिनेटली मिलेगा विटामिन से, ठीक है। हाँ तो याद रखना, ए का रेटिनोल, सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, डी का होता है कैल्सीफेरोल, ठीक है, और ई का होता है टोकोफेरोल। यहाँ पे जो सही आंसर होगा विटामिन डी मछलियों के तेल में मिलती है। आ जाओ अगला क्वेश्चन, विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? अब ई के बारे में बात कर रहे हैं, आज भी बताया था, जल्दी बताओ। For whom is vitamin E specially important? दांतों के विकास के लिए, कार्बोहाइड्रेट उपापचय के लिए, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया के लिए, या लिंग ग्रंथियों को सुचारू रूप से काम कराने के लिए, उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए। इंग्लिश में पढ़ते हैं, for the development of teeth, for carbohydrate metabolism, in the normal function of sex gland, ठीक है, और for the general health of epithelial tissue. बताओ किसके लिए जरूरी होती है विटामिन ई? आज क्लास में बताया भी था, बिल्कुल सी आर सी, जिस जितने भी बच्चे सी आंसर कर रहे हो बिल्कुल सही। मैंने बोला था ना कि विटामिन सी को आप लोग रेप्रोडक्टिव विटामिन भी बोलते हो, रेप्रोडक्टिव विटामिन, प्रजनन विटामिन भी बोलते हैं बेटा इसको, रेप्रोडक्टिव यानी प्रजनन विटामिन भी होती है ये। तो ये प्रजनन अंगों को, सेक्स ऑर्गन को, लिंग अंगों को सुचारू रूप से काम कराने के लिए जरूरी होती है। विटामिन कौन सी विटामिन दांतों के लिए अच्छी है? तो डी और सी ये दांतों के लिए अच्छी होती है, ठीक है। डी में कैल्शियम होता है जो दांतों के लिए अच्छा है, और सी सी में स्कर्वी रोग से बचाने की क्षमता होती है, तो वो भी आपके दांतों के लिए अच्छा होता है, ठीक। आ जाओ अब आगे। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल सी होगा। मैडम जी ये क्लास पॉलिटेक्निकल एग्जाम के लिए ले सकते हो बेटा, बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है। आ जाओ, कॉपी पेस्ट मत करो, अगले क्वेश्चन की तरफ आओ। मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज होते हैं। In the context of human anatomy antibodies are, antibody के बारे में बात कर रहे हैं, एंटीबॉडी क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन या स्टेरोल्स। जल्दी बताओ क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट होते हैं, प्रोटीन होते हैं, ग्लाइकोलिपिड होते हैं, स्टेरोल्स होते हैं। क्या होते हैं एंटीबॉडीज? आपको बताया हुआ क्वेश्चन है, मैंने दो बार बता चुकी हूँ इस क्वेश्चन को, जल्दी बताओ। बिल्कुल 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 बी आंसर मुझे बच्चों का मिल रहा है, बी। कई बच्चे सी पर जा रहे हैं, जो सी पर जा रहे हैं ना वो एकदम बुद्धू है, जो डी को बता, बी को बता रहे हैं आंसर, वो बिल्कुल बेस्ट है बच्चे। तो याद रखना बी आंसर सही होगा। बताई थी ना मैंने आपको, क्लास में कराया भी था कि एंटीजन और एंटीबॉडी जो आपके ब्लड में होते हैं वो एक तरीके की प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं बेटा? एक तरीके की प्रोटीन। और कौन सी प्रोटीन? ग्लाइकोप्रोटीन। ग्लाइकोलिपिड अलग होता है, ग्लाइकोप्रोटीन अलग होता है। तो मैंने स्पेशली बताया था ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं, यानी प्रोटीन ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। आ जाओ अगले क्वेश्चन के लिए। जीडी के लिए क्लास है बेटा, बिल्कुल है। क्लर्क के लिए, ट्रेडमैन के लिए, आप लोग टेक्निकल के लिए, बेसिक लेवल के लिए बिल्कुल ले सकते हो क्लास, ठीक है। आओ आगे, अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसमें विटामिन ए, ई और सी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? बताओ जल्दी, किसके अंदर विटामिन ए, ई और सी प्रचुर मात्रा में होती है, भरपूर मात्रा में होती है? In which of the following vitamin A, E and C are find in abundance? जल्दी बताओ। रेडिश, टर्निप, कैरेट, बीट, मूली, शलजम, गाजर, चकुंदर। क्या आंसर होगा? ए को जरा थोड़ा सा ध्यान में रखना, आज ही सोर्स बताया था स्पेशली। ए का बिल्कुल लाल लाल गाजर, चुकंदर नहीं बेटा, गाजर, गाजर होगा सही आंसर। गाजर में विटामिन सी भी मिलती है थोड़ी मात्रा में, ई भी होती है, ठीक है। जब तो गाजर का जूस पीते हैं और सुंदर बनते हैं, और आंखों के लिए बड़ी अच्छी होती है गाजर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो होगा सी, कैरेट। आओ आगे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जॉइंडिस से प्रभावित अंग है। जॉइंडिस होता है ना, पीलिया रोग जो होता था, हो जाता है, उससे प्रभावी अंग पूछ रहा है आप लोगों को। गला, छाती, यकृत, हड्डियां। बताओ कितना simple question. The organ affected by jaundice is throat, chest, liver, bones. Jaundice रोग में, पीलिया रोग में बॉडी का, शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? बताओ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, मुझे एक जैसे आंसर दिख रहे हैं। चलो ये तो अच्छी बात है कि आप लोगों को पता है ये बिल्कुल लीवर यानी यकृत। और ये अभी अभी जो ग्रुप डी के एग्जाम हुए थे ना, वहां पर भी पूछा गया क्वेश्चन था कि पीलिया रोग में कौन सा हमारे बॉडी का ऑर्गन है, अंग है जो प्रभावित होता है? लीवर बेटा, बिल्कुल ठीक है। आओ आगे, निमोनिया रोग में होती है बेटा चेस्ट प्रभावित। निमोनिया हो जाता है ना, न्यूमोनिया जो कि एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, पढ़ेंगे इसको आगे। न्यूमोनिया इसमें होती है हमारी छाती में इन्फेक्शन हो जाता है, यानी लंग्स में, ठीक है। थ्रोट में आप लोगों को हो जाता है घेंगा रोग, घेंगा, गोइटर बोलते हो जिसको, आयोडीन की कमी से जो होता है गोइटर। और हड्डियों में होता है बेटा रिकेट्स, हड्डियों से संबंधित है रिकेट्स, या और भी जो विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारियां बताई थी, ठीक है। ये सब होते हैं आप लोगों के रोग, थोड़ा सा ध्यान दे देना। आ जाओ आगे, अगला क्वेश्चन सुमेलित करना है बेटा, मैचिंग करनी है। विटामिन दी हुई है एक तरफ, एक तरफ उनके रासायनिक नाम दिए हुए हैं। आ जाओ मैच करके दिखाओ। नर्सिंग असिस्टेंट बेसिक लेवल के लिए बिल्कुल क्लास ले सकते हो, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी, आओ बताओ। Vitamin B one, B two, B four, B five, ये बी फोर नहीं है बेटा, बी थ्री करना इसको, बी थ्री कर लेना इसको, ठीक है। बी फोर तो कोई विटामिन ही नहीं होती, बी थ्री करना इसको, ठीक। चलो तो ये मिसप्रिंट हो गया, इसको बी थ्री करना। चलो तो जल्दी से मैच करो और आंसर करो, बोलो। अच्छा बी वन का केमिकल नेम क्या होता है? आप सभी जानते हो थायमीन होता है। बी टू का क्या होता है? राइबोफ्लेविन होता है। बी थ्री का क्या होता है? नाइसिन होता है। बी ट्वेल्व का क्या होता है? साइनोकोबालामिन होता है। तो ए के लिए होगा फोर्थ ऑप्शन, ए के लिए फोर्थ ऑप्शन दो में दिया हुआ है आपको। अब जल्दी जल्दी बताओ क्या होगा सही। बी के लिए होगा बेटा थर्ड ऑप्शन, तो बी के लिए थर्ड एक में ही दिया हुआ है, यानी बी आंसर यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस भी बनेंगे मैचिंग के लिए आप लोगों को। हाँ जी, बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फर्स्ट का फोर है, फर्स्ट का फोर, बी के लिए थर्ड है बेटा, बी के लिए थर्ड, और सी के लिए सेकंड है बेटा, बिल्कुल सही है, और आपका डी के लिए फर्स्ट है, डी के लिए फर्स्ट बिल्कुल सही, ठीक है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ। कार्बनिक भोज्य पदार्थों में होता है, बताओ। विटामिन, वसा, प्रोटीन, इनमें से कोई नहीं। Organic food contain vitamin, fat, protein, none of these. कार्बनिक फूड के बारे में पूछ रहा है, कार्बनिक भोजन के बारे में पूछ रहा है। जल्दी से बता दो, क्लास का कराया हुआ क्वेश्चन है। अगर किसी ने गलती करी वहीं आकर कान ऐंठूंगी तुम लोगों के। और याद रखना कल उन्नीस तारीख है, कल हम लोग आपके सहारनपुर के अंदर आने वाले हैं और वहां पर एक छोटा सा मीटअप आप लोगों के साथ हमारा होने वाला है। तो जो भी उस एरिया के लोग हैं, बच्चे हैं, वहां पे पहुंचना ना भूलें बच्चे, ठीक है, पहुंचना है आप लोगों को। आओ जल्दी बताओ। बिल्कुल <clears throat> कार्बनिक पदार्थ कौन होते हैं बेटा? ये होते हैं विटामिन, बताया था ना, ये होते हैं विटामिन। विटामिन आर कार्बनिक कंपाउंड, मैंने आपको लिखवाई थी विटामिन के डेफिनेशन। कार्बनिक यौगिक होते हैं विटामिन जो होते हैं, ठीक है। आ गई ना बात समझ में? आओ तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपको, नंबर ग्यारह, बताओ जल्दी। ल्यूकेमिया के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा सही है? Which of the following statement is correct regarding leukaemia? तो पढ़ लेते हैं पहले कौन सा स्टेटमेंट क्या क्या दिया हुआ है। रक्त में लाल रक्त कणिकाओं की संख्या बढ़ाता है, रक्त में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या बढ़ाता है, रक्त में आरबीसी एवं डब्ल्यूबीसी की संख्या घटती है, रक्त में डब्ल्यूबीसी की संख्या घटती है। अब फिर से सुन लीजिए इंग्लिश में। Increases the number of red blood cell in the blood, increasing the number of white blood cell in the blood, RBCs in blood and WBCs the number decreases, The number of WBC decreases in the blood. बेटा ल्यूकेमिया एक बीमारी होती है, इसी को बोला जाता है रुधिर का कैंसर। क्या बोलते हैं इसको? रुधिर का कैंसर। रुधिर का कैंसर इसी को बोलते हैं, यानी ब्लड कैंसर। आपने बीमारी का नाम सुना होगा ब्लड कैंसर, तो ब्लड कैंसर को ही बोलते हैं ल्यूकेमिया। और ये ल्यूकेमिया बीमारी कब होती है? जब ब्लड में डब्ल्यूबीसी की संख्या सामान्य से ज्यादा हो जाए, इंक्रीज हो जाए। बताओ क्या ऑप्शन होगा? बी, बिल्कुल सही, ठीक है। तो बेटा रक्त में सफेद रुधिर कणिकाओं की संख्या जब बढ़ जाती है, इसी बीमारी को बोलते हैं रुधिर कैंसर, और रुधिर कैंसर या ब्लड कैंसर, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो यही होता है ल्यूकेमिया। ये ल्यूकेमिया, इसको मैं कर लेना, मैं ल्यूकेमिया, ठीक है। समझ में आ गई बात? बोलो। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा मुझे बताओ, अगर आपके ब्लड के अंदर आरबीसी की संख्या ज्यादा हो जाए, आरबीसी बहुत ज्यादा हो जाए तो क्या बीमारी होती है? तो जब आपके शरीर में आरबीसी ज्यादा हो जाती हैं तो एक बीमारी होती है जिसको बोलते हैं पोलीसाइथीमिया। क्या बोलते हैं बेटा? पोलीसाइथीमिया। तो पोलीसाइथीमिया का भी पूछ ले, पोलीसाइथीमिया ये होता है आरबीसी की संख्या ज्यादा हो जाना, ठीक है। तो लिख लेना अधिक आरबीसी। जब आपके रुधिर में आरबीसी अधिक हो जाती हैं आपको हो जाता है पोलीसाइथीमिया। तो ये भी पूछा जा सकता है कि पोलीसाइथीमिया क्या है। आरबीसी जब ज़्यादा हो जाए, और जब डब्ल्यूबीसी ज़्यादा हो जाए तो होगा ल्यूकेमिया। आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है? हीमोग्लोबिन का काम बता दो क्या होता है। बताओ जल्दी, हीमोग्लोबिन का काम बताओ क्या होता है। हाँ बताओ भाई बताओ। हाँ जी बिल्कुल, पोलीसाइथीमिया। पोलीसाइथीमिया में ना आपके चेहरे पर रेडनेस आ जाती है, चेहरा पूरा लाल हो जाता है, पूरी बॉडी लाल हो जाती है, एक्स्ट्रा आपके अंदर आरबीसी हो जाती है, तो ये सिम्टम दिखाई देते हैं, ठीक है। अब बता दो हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? रोगाणुओं का नाश करना, रक्तअल्पता दूर करना, ऑक्सीजन का संवहन, रक्त को गाढ़ा करना। The function of haemoglobin is destruction of microbes, to remove anaemia, transport of oxygen, thickening of blood. Answer करो क्या होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, डायलॉग बोल ही देना चाहिए। मुकैम्बो खुश हुआ बेटा, मुकैम्बो खुश हुआ। आप लोगों का ये रेस्पॉन्स देखकर मुकैम्बो खुश हुआ। सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। हीमोग्लोबिन किसमें होता है बेटा? आरबीसी में। और क्या काम करता है? और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करेगा आपकी बॉडी के अंदर। बिल्कुल सही बात। आ जाओ।
आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूखा रोग जिसको रिकेट्स भी बोलते हो, शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? कितना प्यारा सा, कितना राज दुलारा सा क्वेश्चन है। Rickets affects which part of the body? Rickets में शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? मस्तिष्क, हड्डियां, मांसपेशियां, फील पांव। जल्दी बताओ। ब्रेन, बोन, मसल्स या फीट, फूट। जल्दी बताओ क्या होगा सही आंसर। देखो यहाँ पर भी झड़ी सी लगा दी है बी ऑप्शन की, यहाँ पर भी सभी बच्चों ने झड़ी लगा दी है, क्यों ना लगाओगे, बताया तो था अभी अभी। बिल्कुल हड्डियां प्रभावित होती हैं। और ये रिकेट्स जो है ना, ये बच्चों में होने वाली बीमारी है, बच्चों में होती है ये बीमारी, चिल्ड्रंस में होती है ये बीमारी बेटा। और चिल्ड्रन में किस विटामिन की कमी से होती है? तो चिल्ड्रन में डेफिशिएंसी होती है विटामिन डी की, तो विटामिन डी की कमी से होती है ये बीमारी आपके अंदर या बच्चों के अंदर, ठीक है। समझ में आ गई बात? आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा बेटा। नेक्स्ट नंबर पर चलते हैं, फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not required for clot formation? जल्दी बताओ, निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता नहीं है थक्का बनाने के लिए? अभी तक तो पढ़ रहे थे कि थक्का बनाने को कौन आवश्यक है, कौन आवश्यक है, अब बता दो किसकी जरूरत नहीं है थक्का जमाने के लिए। विटामिन के, कैल्शियम, प्लाज्मिन या फिर फाइब्रिनोजन, किसकी आवश्यकता नहीं होती है थक्का जमाने के लिए? विटामिन के, कैल्शियम, प्लाज्मिन, फाइब्रिनोजन। जल्दी आंसर करके बताओ किसकी आवश्यकता नहीं है। ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन, किसकी आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल भाई बिल्कुल, बहुत बढ़िया। यहाँ भी आप लोगों ने मुकैम्बो को खुश कर डाला। प्लाज्मिन, प्लाज्मिन का मतलब जानते हो? प्लाज्मा जो होता है, और ये प्लाज्मा जो होता है इसका कुछ लेना देना ही नहीं है रुधिर का थक्का जमाने से, ठीक है। इसके अंदर से फाइब्रिनोजन निकाल दो, कैल्शियम निकाल दो, विटामिन के निकाल दो, आरबीसी डब्ल्यूबीसी निकाल दो, तो ये बच जाएगा सीरम, ये बन जाएगा सीरम, और सीरम का कोई मतलब ही नहीं है ब्लड क्लोटिंग करने से। तो बिल्कुल सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। आओ अगला क्वेश्चन लेकर चलते हैं। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन है बेटा, which of the following would not causes an increase in erythropoietin? Erythropoietin एक हार्मोन होता है आपके शरीर में, तो ये हार्मोन किससे नहीं बढ़ेगा ये बताना है आपको। निम्न में से कौन इरिथ्रोपोइटीन में वृद्धि का कारण नहीं बनेगा? ये, ये एक हार्मोन है बेटा आपके शरीर में जो आपकी किडनियां निकालती है, ठीक है। तो ये किससे नहीं बढ़ता है? ये पॉलीसाइथीमिया से नहीं बढ़ेगा। यानी आपके शरीर में अगर आरबीसी की संख्या ज्यादा हो जाती है ना, तो ये उससे नहीं बढ़ेगा, ये पॉलीसाइथीमिया है। इसको सही कर लेना।
पोलीसाइथीमिया, ठीक है, यानी ये पोलीसाइथीमिया से नहीं बढ़ेगा। रक्त की कमी होगी तब भी हो जाएगा, ऊंचाई पर जाओगे तब भी गड़बड़ करेगा ये हार्मोन, और एनीमिया तो होता ही है रक्त की कमी होना, ठीक है। तो ये पोलीसाइथीमिया से इंक्रीज नहीं होगा या इसकी वृद्धि का कारण पोलीसाइथीमिया नहीं होगा। तो एक क्वेश्चन है जो कई बार आपको एग्जाम में आ जाता है, इसको थोड़ा ध्यान रख लेना, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही होगा। आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, what is not considered as leucocyte? Leucocyte किसे नहीं माना जाता बताओ? लिम्फोसाइट को, मोनोसाइट को, न्यूट्रोफिल्स को या थ्रोम्बोसाइट को? जल्दी बताओ। ल्यूकोसाइट क्या होता है? ल्यूकोसाइट पहले तो मुझे यही बता दो तुम लोग, पहले तो यही बता दो ल्यूकोसाइट होता क्या है। प्रशांत जी क्यों मुंह फाड़ फाड़ के है कर रहे हो बेटा, हुआ क्या ऐसा, बोलो जल्दी। बी आंसर बोल रहे हैं, B B B. Rahul sir का लाडला भी बी आंसर बता रहे हैं। आ, क्या पूछ रहा है एक बच्चा, मैम प्लीज बता दो। बेटा कमेंट निकल गया आपका, मैं पढ़ नहीं पाई, सिर्फ मुझे इतना दिखा, प्लीज बता दो, फिर से कमेंट करो। बिल्कुल ल्यूकोसाइट आपकी क्या होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, और आपको बताना है कि डब्ल्यूबीसी का पार्ट कौन सा नहीं है। <coughs> आंसर डी, ठीक है, बिल्कुल। <coughs> तो बिल्कुल यहाँ पे डी, डी आंसर आपका सही होगा। <coughs> सॉरी, थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट किसका नाम है जल्दी बताओ। थ्रोम्बोसाइट किसका नाम है बेटा? तो थ्रोम्बोसाइट आप लोग बोलते हो प्लेटलेट्स को, प्लेटलेट्स होती हैं आप लोगों की थ्रोम्बोसाइट। तो थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स से संबंधित है, आपकी डब्ल्यूबीसी से संबंधित नहीं है। डब्ल्यूबीसी का संबंध लिम्फोसाइट से भी है, न्यूट्रोफिल से भी है और मोनोसाइट से भी है। मोनोसाइट सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी होती है बेटा, सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी है ये, और लिम्फोसाइट सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी होती है। इस बात को भी याद रखना आप लोग, ठीक है। ये सबसे बड़ी और सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी भी पूछ सकता है एग्जाम में। लिम्फोसाइट सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी और मोनोसाइट सबसे बड़ी, ठीक। आ जाओ, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होगा। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं, चलो शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने पर होने वाली प्रक्रिया को क्या कहते हैं बता दो। The process that occur when there is a shortage of oxygen in the body. शरीर में जब ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी तो उस समस्या को किस नाम से जाना जाता है? हेमोक्रिटिकी, रक्त निर्माण, एरिथ्रोपोइटिन या फिर थ्रोम्बोसाइटोसिस। जल्दी बताओ, हेमोक्रिटिकी, एरिथ्रोपोइटिन, हेमोपोइसिस या थ्रोम्बोसाइटोसिस। आंसर करो बेटा जल्दी से। शरीर में जब ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो उसको हम लोग बोलते हैं होमोपोइसिस, ठीक है। होमोपोइसिस होता है जब शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो रक्त निर्माण, ये थोड़ा सा गलत दिया हुआ है हिंदी में, इसको हेमोपोइसिस लिख लेना, हेमो या होमोपोइसिस।
इसका मतलब होता है रुधिर की कमी हो जाना, ठीक है, रुधिर निर्माण नहीं, रुधिर की कमी हो जाना, होमोपोइसिस। तो रक्त की कमी को बोला जाता है होमोपोइसिस, ठीक है। आओ अगला क्वेश्चन लेकर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, a person has blood group B mean he she has. एक व्यक्ति का रक्त समूह बी है अर्थात उसके पास है। ध्यान से पढ़ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कराया हुआ क्वेश्चन है भाई। एक व्यक्ति का ब्लड ग्रुप दे दिया आपको बी, तो पूछ रहा है उसके पास क्या है बताओ ब्लड में, तो पढ़ो आरबीसी एक एंटीजन, ठीक है, यानी आरबीसी में एक एंटीजन, प्लाज्मा में एक एंटीजन, बी एंटीजन आरबीसी में या प्लाज्मा में बी एंटीजन। बताओ ये इस क्वेश्चन में ना दो आंसर छुपे हुए हैं आपके, या इस अकेले क्वेश्चन में दो तरीके के क्वेश्चन आपके छुपे हुए हैं। दूसरा मैं बताऊंगी, पहले आप इसका आंसर करो। देखो ध्यान से सुनना मेरी बात। आपका जो सही आंसर है मैंने आपको बताया था, एंटीजन क्या होते हैं बेटा, एंटीजन क्या होते हैं, एंटीजन एक तरीके की प्रोटीन होती है, क्लियर, प्रतिजन जिसको बोलते हो आप हिंदी में, प्रतिजन, ठीक है, प्रतिजन जिसको आप बोलते हो। तो ये क्या है बेटा, प्रोटीन। अब ये प्रतिजन कहाँ होती है ब्लड में, तो कई बार मैंने आपको बताया था ये आरबीसी पर होती है। एंटीजन या प्रतिजन कहाँ होते हैं हमारे ब्लड में, आरबीसी पर। तो भैया जितने भी ऑप्शन यहाँ प्लाज्मा वाले हैं सबको काट दो। क्या लिख रहा है, प्लाज्मा में एक एंटीजन, प्लाज्मा में तो एंटीजन होता ही नहीं है। यहाँ कह रहा है आरबीसी में एक एंटीजन, हाँ ये सही हो सकता है, बट एंटीजन कौन सा, एक एंटीजन का मतलब है ए एंटीजन, ए एंटीजन तो होता ही नहीं है ए वाले के लिए। मैंने दूसरी बात क्या बताई थी आपको कि जो आप लोगों का ब्लड ग्रुप होता है, जो आप लोगों का ब्लड ग्रुप होता है वही तो आपका एंटीजन होता है। तो बेटा ब्लड ग्रुप क्या दिया हुआ है, बी, तो बेटा एंटीजन भी क्या होगा, बी। समझ में आई ना बात? तो लिख दो इसके शरीर में क्या एंटीजन होगा, बी, और किस में होगा, आरबीसी। तो ये वाला स्टेटमेंट सही लग रहा है, बिल्कुल सही। बी एंटीजन यहाँ भी लिखा हुआ है, बट किसमें, प्लाज्मा में। प्लाज्मा में तो होता ही नहीं है एंटीजन, प्लाज्मा में तो एंटीबॉडी होती है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा बेटा वो सही होगा बी, ये सी आंसर आप लोगों का सही हो जाएगा। समझ में आई ना बात? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया। अब आ जाओ अगला question. For blood clotting fibrinogen is changed into fibrin with the help of. जब ब्लड की क्लोटिंग होती है तो फाइब्रिनोजन प्रोटीन जो होती है वो फाइब्रिन में चेंज हो जाती है, किसकी सहायता से, जल्दी बताओ। तो मैंने आपको बताया था ये काम कौन करता है, थ्रोम्बिन ये काम करता है बेटा, थ्रोम्बिन जो कि आपकी थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स में होता है। तो प्लेटलेट्स के अंदर जो थ्रोम्बिन है वो फाइब्रिनोजन प्रोटीन को फाइब्रिन में चेंज कर देता है। तो आंसर नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा आप लोगों का। तो इस क्वेश्चन को भी ध्यान रखना आप लोग। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर चलते हैं।
शॉर्ट टर्म और acute vitamin A poisoning is cause due to. बेटा एक बीमारी होती है विटामिन ए की कमी के कारण या एक ए की अधिकता के कारण, बेसिकली इसको बोलते हैं। एक्यूट लिखा हुआ है ना, तो लिखो अल्पकालिक या तीव्र विटामिन विषाक्तता किसके कारण होती है? तीव्र विटामिन विषाक्तता, ज़्यादा विटामिन जब आपकी बॉडी में हो जाती है तो ये किसके कारण होने वाली बीमारी है? क्या खा लो आप जिससे आपको बीमारी हो जाती है? तो याद रखना अजमोद, पार्सले, बेटा संतरे का रस, ब्रोकली। अच्छा ऑप्शन इसमें क्वेश्चन दूसरा आ गया ये, रुको एक सेकंड, हम कौन से नंबर पे थे? यहाँ थे, ठीक है। तो ऑप्शन क्या दिया हुआ है? एक ध्रुवीय भालू के जिगर को खाने पर, भैंस के कलेजे को खाने पर, शुतुरमुर्ग का कलेजा खाने पर, खच्चर हिरण का कलेजा खाने पर। ये एग्जाम का क्वेश्चन है बेटा, ध्यान से करना है इसको। ये एनटीपीसी में पूछा गया क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में भी आ सकता है। बताओ जल्दी। तो जो आप लोगों के अंदर तीव्र विटामिन विषाक्तता होती है ना, ये जो ध्रुवीय भालू का मांस अगर हम खा लेते हैं तब हो जाती है। पोलर बेयर का मांस खाने से हो जाती है बेटा। अब पोलर बेयर के मांस जो होगा उसका जो जिगर है उसमें फैट बहुत मात्रा में होता है, बहुत ज़्यादा फैटी होता है वो। अब फैट बहुत ज़्यादा मात्रा में तो विटामिन ए बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है उसके अंदर, और जब आप इसको खाते हो तो आपकी बॉडी में एकदम से विटामिन ए की तीव्रता हो जाती है, तो जिससे आपकी मृत्यु तक हो सकती है। इसीलिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान से याद रखना। कभी भी पूछे कि तीव्र विटा, विटा, विटामिन विषाक्तता किसके कारण होगी? ध्रुवीय भालू का जिगर खाने से, ठीक है। वैसे आपको डरने की जरूरत नहीं है, हम कहाँ खा रहे हैं इसका जिगर, लेकिन एग्जाम का क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक। आओ आगे। The highest level of vitamin C are present in which of the following? Vitamin C सबसे हाईएस्ट अमाउंट में किस में होती है बताओ? निम्नलिखित में से किसमें विटामिन सी का उच्चतम स्रोत मौजूद होता है? अजमोद में, ब्रोकली में, संतरे का रस में या काले करंट में? जल्दी बताओ बेटा, ये भी बहुत बढ़िया प्रश्न है, ये आजकल बड़ा ट्रेंडिंग वाला प्रश्न है, विटामिन के ऊपर बहुत ज्यादा आ रहा है एग्जाम में ये क्वेश्चन। बताओ जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। तो बेटा यहाँ पे डी आंसर सही होगा, ब्लैक करंट। ब्लैक करंट एक तरीके का फल होता है, जैसे जामुन होते हैं ना, वैसा होता है बेटा। इसमें ना बहुत मात्रा में विटामिन सी होती है, आंवले से भी ज़्यादा। तो सबसे बेस्ट जो आपकी विटामिन सी का सोर्स होता है वो यही होता है, ब्लैक करंट। तो याद रखना डी ऑप्शन सही होगा। आगे कभी एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होता है तो गलत नहीं करके आना, याद रखना विटामिन सी का सबसे बेहतरीन सोर्स पूछे तो ब्लैक करंट ऑप्शन में हो उसी को लगा कर आना, ठीक है। तो विटामिन डी का बेहतरीन सोर्स होता है ब्लैक करंट। आ जाओ आगे। Which among the following is the leading reason for blindness in children worldwide? निम्नलिखित में से कौन सा विश्व भर में बच्चों में अंधेपन का कारण बन रहा है? बताओ, बच्चों के अंधेपन का कारण पूरे विश्व में कौन बन रहा है? ग्लूकोमा, जो कि एक आंख से संबंधित बीमारी है, याद रखना एग्जाम में पूछा जाता है।
कि ग्लूकोमा किससे संबंधित बीमारी है? आंख से संबंधित है बेटा। विटामिन ए की कमी के कारण रंग अंधापन यानी कलर ब्लाइंडनेस जिसको बोलते हो, या कैटरेक्ट मोतियाबिंद। तो बता दो बच्चों में दुनिया भर में अंधेपन का कारण कौन है? जल्दी आंसर करो। बी आंसर बोल रहे हैं बच्चे भी, बिल्कुल सही। तो ये डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट आई है, उसके अनुसार वर्ल्ड में जो बच्चों में अंधापन ज्यादा हो रहा है वो विटामिन ए की कमी से हो रहा है। तो ये भी लेटेस्ट और अच्छा क्वेश्चन है बेटा, याद रखना। तो विटामिन बी ए की कमी से ही हो रहा है बच्चों के अंदर अंधापन, ब्लाइंडनेस। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, ठीक है। बाकी एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी बनता है कि ग्लूकोमा रोग किस अंग से संबंधित बीमारी है, बॉडी के किस ऑर्गन से संबंधित बीमारी है, आप बता दोगे आंखों से, ठीक है। और कलर ब्लाइंडनेस तो एक आनुवांशिक रोग है। ये क्या है बेटा? कलर ब्लाइंडनेस आनुवांशिक रोग है, यानी कि जेनेटिक डिजीज है बेटा, आनुवांशिक रोग होता है, जेनेटिक डिजीज, मम्मी पापा से बच्चों में जाता है, तो पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which of the following nutrient deficiency causes megaloblastic anaemia. बताओ निम्नलिखित में से किस पोषक तत्व की कमी से मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है? कराया गया क्वेश्चन है, एक सेकंड में आंसर कर दो इसका जल्दी से। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया किस विटामिन की कमी से होता है? बेटा जल्दी आ जाएगी बुक, अभी डेट कोई मेंशन नहीं है, जब आ जाएगी आप ऐसा समझो कि आपके इस हफ्ते में आ जानी चाहिए जब हफ्ता शुरू होगा, ठीक है। पॉसिबिलिटीज हैं ये। चलो तो बिल्कुल मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो होता है बेटा ये आपको फोलिक एसिड की कमी से होता है। फोलिक एसिड बोले तो विटामिन बी नाइन, और क्लास में कराया हुआ था। अच्छा, पायरोडॉक्सिन होती है बी सिक्स विटामिन, नियासिन होती है बी थ्री विटामिन, और कोबलामिन होती है बी ट्वेल्व विटामिन। ऐसे करके भी आपको इनके केमिकल नेम याद होने चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा, फॉलिक एसिड, इसी की कमी से मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है। आ जाओ second last question, a component of which coenzyme A is. बेटा मैंने कल आपको एक क्वेश्चन दिया था कि कौन सी विटामिन के कोएंजाइम होते हैं, तो उसमें ए बी सी ये ऑप्शन थे, सभी के होते थे कोएंजाइम। अब आपको पूछ ले कि विटामिन ए का कोएंजाइम कौन है, या विटामिन ए कोएंजाइम ए का एक घटक क्या है, आपको कभी पूछ ले तो याद रखना ये जो पेंटाथोनिक एसिड है, पेंटाथोनिक एसिड जिसको बोलते हैं बी फाइव, ये विटामिन ए का कोएंजाइम होता है बेटा। तो ये विटामिन ए का कोएंजाइम है बी फाइव, एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखना। ठीक, समझ में आई बात? नया क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, बता दिया है, अब एग्जाम में गलत नहीं करके आओगे। आ जाओ लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा आज का, which of the following is a hormone processor vitamin. निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन प्रीकर्सर विटामिन है? Vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin D. Hormone vitamin कौन सी है? आज की क्लास का प्रश्न था ये, बताओ जल्दी से, जल्दी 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 बताओ।
जल्दी बताओ बेटा। बिल्कुल हार्मोन विटामिन किस विटामिन को कहते हैं? यहाँ पर भी बच्चे मुझे कुछ कंफ्यूज से लग रहे हैं। डी डी डी, कई बच्चे सी भी बोल रहे हैं, कई बच्चे के को भी बोल रहे हैं ना। मेरे बच्चे याद रखना, मैंने बताया था विटामिन डी जो होती है ये आपकी बॉडी में खुद बनती है, स्वयं बनाती है आपकी स्किन इसको, इसीलिए एक हार्मोन की तरह काम करती है ये। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आज के बेहतरीन 25 प्रश्न विटामिन पर। अब तक आप 50 क्वेश्चन कर सकते हो, कर चुके हो लगभग। अब हम आपके मंडे में नया टॉपिक शुरू होगा और नए टॉपिक से नए क्वेश्चंस आप लोगों के बनेंगे, प्लस ये चीज़ें भी कंबाइंड रहेंगी उसके अंदर, ठीक है। तो कल संडे है, संडे में प्रैक्टिस सेट ऑफ रहता है बेटा। मंडे में अब आपका प्रैक्टिस सेट होगा और मंडे में ही अब आपकी क्लासेस होगी, ठीक है। तो तब तक के लिए बच्चे अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, हैप्पी रहिएगा और अच्छे से पढ़ाई भी करते रहिएगा। तो नमस्कार, गुड नाइट, राम राम सभी बच्चों को। <clears throat>